नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रोहत धोनी क्रिकेट के खेल का वो मास्टर जिसकी दुनिया मुरीद है पता नहीं धोनी में ऐसा कैसा जादू है जो सबस्यादा प्यार किये जाने वाले और सबस्यादा सेलिबरेट किये जाने वाले वो खिलाडी बन गए है सोचता हूँ धोनी पर खबर लिखूं तो भूमिका नहीं बनाओं लेकिन ये कलम जो अपकी बोर्ड है वो खुद बखुद माही के लिए लिए लिखी देती है इसलिए आज हम भी लिख दे रहे हैं धोनी जैसा कप्तान जीवन में एक बार आता है वैसे हम तो ये कहते ही हैं कि धोनी जैसा कप्तान तो जीवन में एक बार ही आता है बलकि हम तो ये भी कहते हैं कि धोनी जैसा खिलारी धोनी जैसा बेक्त भी केवल एक बार ही जीवन में आता है फिलाल धोनी जैसा कप्तान जीवन में एक बार आता है इसकी बात आज हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये बहुत बड़ा बयान सामने आया है जड़ेजा की तरफ से जिहां जड़ेजा की तरफ से उनका मानना है कि खिलारी नए आते हैं और कप्तान भी नए आते हैं और चले जाते हैं लेकिन धोनी जैसा कप्तान जीवन में एक बार ही आता है और वो जिन्दगी भर्याद रहता है यह बयान जड़ेजा का ऐसे समय में आया है जब चिन्दगी की कप्तानी में अचानक से बदलाग हुआ IPL के दोरान क्यूंकि टीम को जीत नहीं मिल रही थी और दोबारा धोनी को जिम्मेदारी इसके बाद उठानी पड़ी अब जब धोनी ने CSK की जिम्मेदारी दोबारा है जब भारती टीम के कप्तान थे तब भी ऐसा होता था धोनी अंतर पैदा करते हैं इसके आगे कप्तान धोनी की तारीफ करते हुए अजे जड़ेजा कहते हैं मैं यह नहीं कह रहा हूं कि उनकी कप्तानी में चन्नई ने हर मैज जीता है लेकिन धोनी उनके लिए अगर 15 साल में लोगों को यह समझ में नहीं आया कि कप्तान धोनी क्या कर सकते हैं तो उन्हें कुछ भी समझाने का कोई मतलब नहीं है फिलाल CSK की कप्तानी सभानने के बाद धोनी टीम को पट्री पर लाने की कोशिस में लगे हुए हैं इसी बीच जिस तरीके से अज़े जड़ेजा ने यह बयान दिया और कहा है कि धोनी जैसा कप्तान एक बार ही जीवन में आता है वो बयान अपने आप पे बहुत बड़ा है और जिस तरीके से जड़ेजा ने यह बयान दिया उसके बाद उन्होंने सब का दिल जीत लिया है फिलाल धोनी चन्ने सूपर किंग्स को प्ले आफ में पहुंचाने के लिए जड़ो जहत कर रहे हैं उम्मीदें बहुत कम हैं लेकिन जब धोनी हैं तो सब कुछ मुमकिन देखता है देखना है आगे क्या कुछ होता है फिलाल आपको क्या लगता है दोनी जैसा कप्तान जीवन में एक बार ही आता है कमिन करके अपनी राय हमें जरूर बताएं